कुछ रीजंस हैं। तो जब मैं छोटी थी ना तो मुझे तो डॉक्टर ही बनना था और मुझे आई सर्जन बनना था एक्चुअली में। तो एक घटना हुई मेरे साथ में। मेरी जो मदर रही, मेरी मदर को ना यूट्राइन फाइब्रॉइड्स थे, गांठें होती है यूट्रस में, जिसमें काफ़ी ब्लीडिंग होती है और आजकल के साइंस में यूट्रस को पूरे ऑर्गन को ही निकाल दिया जाता है। तो ये घटना जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड में थी और डॉक्टर बनने के लिए आपको पता है साइंस लेना पड़ता है और आप नहीं लिए तो आपका पूरा जीवन टर्निंग पॉइंट है आपका लाइफ का। तो एंड एग्ज़ाम के दो महीना, तीन महीना पहले मेरे मदर का ऑपरेशन डॉक्टर ने कह दिया था और वो साधारण यहाँ होता भी नहीं था उस टाइम मुझे, क्योंकि ट्वेंटी ईयर्स हो गए प्रैक्टिस को। तो बचपन में उनको नागपुर ले जाया गया, ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन में जब वो डॉक्टर ने जब उनका ऑर्गन निकाल के बाहर लाई तो that was a shocking moment for me कि ये कैसे हुआ, ये क्यों निकाल दिया गया। तो वो जो टर्निंग पॉइंट लाइफ का रहा, तो मैंने सोचा मुझे इसी की ही डॉक्टर बनना है। तो मैंने, मेरा जो स्पेशलाइजेशन जो मेन सब्जेक्ट्स है वो थायराइड्स, यूट्राइन फाइब्रॉइड्स जो ट्यूमर्स होते हैं, सर्जरी बचाने का काम करना, वो मैंने उस समय से ठान लिया। लेकिन उसके पीछे भी जब सोच आई कि आखिर ये बीमारी ठीक क्यों नहीं होती, बार बार ये क्वेश्चन मेरे दिमाग में आता था। तो फिर बदकिस्मती से मेरा एंट्रेंस एग्जाम दिया, पीएमटी प्री मेडिकल टेस्ट, बहुत अच्छा हो मेरा एमबीबीएस में नहीं हुआ, आज मुझे ऐसा लगता है। क्यों? क्योंकि जो मेरा इंटरेस्ट का सब्जेक्ट था, जो मैं चाह रही थी, जिसे मैं ढूंढ रही थी, वो चीज़ मुझे यहाँ पे उसको खोज करके मिली। तो वैसे ही आप लोग का जीवन की जो पढ़ाई होती है ना, जब तक आप उस सत्य को जान नहीं लो, खोज नहीं लो, तब तक अगर आप लग, लगे रहोगे तो डेफिनेटली वो आपको जीवन में वो चीज़ मिलेगी ही। लेकिन उसके लिए एक ही शर्त है और सिर्फ एक ही शर्त है, वो है कंसिस्टेंसी। तो हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा बहुत हासिल कर लेते, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता, लगता है कि हाँ हम कर लिए और कर लेंगे। तो कई बार ऐसी स्थिति में हमारी बहुत सारी चीज़ें छूट जाती हैं, मतलब इतना मेहनत करके भी हम जो मंजिल होती है वहाँ तक हम पहुँच नहीं पाते हैं। ये जो दौड़ होती है जीवन की, उस दौड़ में हमारे साथ जीवन में कई घटनाएं होती हैं जिसका हमारे ऊपर असर होता है, चाहे वो पॉजिटिव हो हमारे साथ, खुशी की घटना हो, चाहे वो गम की घटना हो, उसका असर हमारे ऊपर होता है। क्यों?